आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू, गोभी, मटर, टमाटर, सोयाबीन की बहुत ही मज़ेदार सी सब्जी। मिक्स वेज भी इसे कह सकते हैं। ये तरी वाली बहुत ही मज़ेदार की सब्जी है और इसे कैसे बनाते हैं मैं आपको अपनी इस वीडियो में बना करके दिखाऊंगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को like, share और subscribe कर दें। तो चलिए मैं सब्जी बनाना शुरू करती हूँ। कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और इसे अच्छे से गर्म कर लिया है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है गोभी। गोभी के पीस मैंने थोड़े से बड़े रखे हैं। उसके बाद मैं इसे फ्राई कर लूँगी। फ्राई करके इसे मैं निकाल लूँगी। उसके बाद थोड़ा सा तेल डालकर मैं उबले हुए आलू को इसमें फ्राई करूँगी। तो आलू को भी दो तीन मिनट अच्छे से फ्राई करना है। जब ये लाल हो जाएगा उसके बाद ही मैं इसे निकालूंगी। तो ये देखिए आलू भी फ्राई हो चुका है, इसे मैं निकाल लेती हूँ। उसके बाद फिर से मैंने कढ़ाई में तेल को डाल के गर्म किया है और इसमें डाल दिया है सोयाबीन, जिसे मैंने गर्म पानी में पहले भिगो दिया था, उसके बाद ठंडे पानी से धो लिया है और इसका सारा पानी निकाल लिया है। तो सोयाबीन भी फ्राई हो चुका है, ये देखिए। अब इसे भी मैं निकाल लेती हूँ। अब मैं कढ़ाई में फिर से तेल को डाल दूंगी और इसे गर्म कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डाल दूंगी खड़ा जीरा और उसमें डालूंगी प्याज। प्याज जब लाल हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें डालूंगी पीसे हुए मसालों को। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही मसाला पीस करके रख लिया था। मसाले में मैंने पीसा है हरी मिर्च, जीरा, काली मिर्च, अदरक, लहसुन और प्याज को। तीन चम्मच मैंने मसाला को डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और हल्दी पाउडर आधी चम्मच डाल दूंगी और थोड़ा सा पानी डाल करके मसालों को मैं अच्छे से भून लूँगी। मसाले को थोड़ी देर अच्छे से भूनूंगी ताकि मसाला का जो कच्चापन का महक है वो चला जाए और मसाला बहुत ही अच्छे से भून जाए, तभी सब्जी में जो है इसका टेस्ट आएगा। तो मसाला भून चुका है। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है हरी मिर्च, मटर और टमाटर को। दो से तीन मिनट टमाटर और मटर को भी मैं मसालों के साथ भून लूँगी और जब टमाटर थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा उसके बाद ही मैं इसमें फ्राई की हुई सब्जियों को डालूंगी। तो ये देखिए दो तीन मिनट मैंने मटर और टमाटर को भून लिया, टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है फ्राई सब्जी को और एक दो मिनट मसालों के साथ सब्जियों को इसी तरह से मैं हाई फ्लेम पे भून लूँगी। सब्जी को दो तीन मिनट मसालों के साथ मैंने भून लिया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी नमक टेस्ट के हिसाब से और नमक डाल करके भी इसे मैं थोड़ी देर भून लूँगी। सब्जी जो है वो जल्दी बन जाए इसके लिए मैंने आलू को पहले ही बॉईल कर लिया था। उसके बाद मैंने उसके छोटे छोटे पीस करके उसे फ्राई किया था और गोभी को भी मैंने फ्राई कर लिया था। तो गोभी गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो सोयाबीन, आलू और गोभी को जब मैं पानी डाल करके इसे पकाऊंगी तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस सब्ज़ी को पकने में, दस से ग्यारह मिनट लगेगा, सब्जी जो है वो बन करके तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए सब्जी को मैंने भून लिया था। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है पानी और ढक करके इसे दस से ग्यारह मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दूंगी।
तो बहुत ही बेहतरीन सी आलू, गोभी, मटर, टमाटर और सोयाबीन की जो सब्ज़ी है वो बन करके तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ धनिया की पत्ती को, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। तो बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी लगती है खाने में। इस तरह से अगर सब्ज़ी बनाएंगे तो सब्ज़ी जो है वो जल्दी बन भी जाएगी और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगी। इसे पराठे के साथ, चावल के साथ, रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो कैसी लगी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।